हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel shubham E classes में। जैसा आप सभी को पता है आज संडे है और हर संडे को हम एक आर्मी का कंप्लीट 50 प्रश्नों का मॉडल पेपर डिस्कस करते हैं। तो आज भी आपके पूरे 50 प्रश्नों का मॉडल पेपर डिस्कस होगा, जिसके अंदर सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, गणित और रीजनिंग चारों सेक्शन कवर होंगे। तो सभी को टेस्ट लगाना है। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। और देखिएगा, आगे बढ़ने से पहले आप सभी को पता है आज 25 जुलाई है और आज आप सभी का एग्ज़ाम था जो कि ऑल इंडिया लेवल पर पोस्टपोन हो चुका है और इसकी वजह से आपका पढ़ने का थोड़ा सा माइंड नहीं कर रहा होगा, यानी कि आपका मोरल जो है वो बिल्कुल डाउन हो चुका है। तो मैं यहाँ पर आपको दो या चार चीज़ें बताना चाहूँगा जिससे आपकी गाड़ी फिर से पटरी पर लौटेगी। तो देखिएगा, एग्ज़ाम आज नहीं तो कल आपका होगा ही होगा, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। अभी आपको क्या करना है कि अगर आप 50 प्रश्नों का मॉडल पेपर लगा रहे हो और आपका स्कोर जो है यहाँ पर कभी 30 आ रहा है, कभी 35 आ रहा है, कभी 40 आ रहा है, तो अपने आप इस स्कोर को आपको 45, 46, 48 तक लेकर जाने का प्रयास करना है। पहला काम ये है। और कुछ अच्छे लेवल के क्वेश्चन पे जाने का प्रयास करें, थोड़ा सा अपना लेवल बढ़ाएं, क्योंकि एग्ज़ाम अब इतनी बार पोस्टपोन हुआ है तो थोड़ा सा एग्ज़ाम का लेवल भी बढ़ सकता है, तो अपना लेवल भी बढ़ाने का प्रयास करें, राइट। और अगर आपका कोई सब्जेक्ट वीक है, जैसे मैथ वीक है या फिर मैथ में कोई पर्टिकुलर टॉपिक वीक है, तो उसको आप एकदम स्ट्रॉन्ग करें। साइंस वीक है तो साइंस को बिल्कुल स्ट्रॉन्ग करने का प्रयास करें। यानी कि जो आपका जब एक या डेढ़ महीना बचा है, इसके अंदर आप बिल्कुल जो आपका वीकनेस थी, जो आपका प्लस पॉइंट था, उसको और ज़्यादा मजबूत करते चले, ताकि आप अगर आपका एग्ज़ाम हो तो ये आपका लास्ट एग्ज़ाम हो, इस एग्ज़ाम के बाद आपका बस सिलेक्शन हो ही जाना चाहिए, राइट। तो किसी को भी मोरल डाउन नहीं करना है। हाँ, आप ऐसा कर सकते हो कि 4 या 5 दिन आप किताब से ना पढ़ के आप सेशन यानी कि वीडियो से पढ़ाई कर सकते हैं। इसमें आपको क्या रहेगा कि आपको क्वेश्चन बने बनाए मिलेंगे, सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड मिलेंगे और आपको सिर्फ मोबाइल उठाना है और अपना डेली टेस्ट लगाना है। इसलिए हमारी क्लासेस डेली सुबह 10 बजे ही आएंगी। आपको सिर्फ क्या करना है, मोबाइल उठाना है, सुबह डेली क्लास अटेंड करना है। अगर सुबह अटेंड नहीं कर पाते तो शाम को अटेंड करिए। 2-4 दिन आप सिर्फ वीडियो से ही पढ़ाई कीजिए, उसके बाद दोबारा से अपनी बुक्स की तरफ लौटिए अगर आपका अभी बुक्स पढ़ने का मन नहीं कर रहा है तो, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, देखिएगा। इसी वजह से मैंने यहाँ पे आपको क्वेश्चन 50 हैं और टारगेट मैंने आपको 45 क्वेश्चन का दिया है। अब सभी को अपना टेस्ट लगाना है। पहला क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन आपके सामने है, अगर आपको समय चाहिए तो आप सेशन को ज़रूर रोकिएगा। और इतना ध्यान रखिएगा, पढ़ाई छोड़ने से पेपर पास नहीं होगा, पढ़ाई करते रहने से पेपर पास होगा। तो यहाँ पे अगर आप सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है 1951, आपका आंसर बिल्कुल राइट होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने, भारत के किस राज्य की साक्षरता दर सर्वाधिक है?
तो यहाँ पे आंसर मैच कीजिएगा। अगर आप सभी ने ऑप्शन डी को दिया है केरल, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। केरल की साक्षरता दर सर्वाधिक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड मैच कीजिएगा, मेरे से पहले आंसर देना है और लास्ट में सभी का स्कोर मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए ही चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपके सामने, फ्रांसीसी क्रांति किस वर्ष हुई थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार हम इस क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके हैं। तो आंसर मैच कीजिएगा। अगर आपने ऑप्शन यहाँ पर बी को आंसर दिया है सत्रह सौ नवासी, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। फ्रांसीसी क्रांति जो है ये सत्रह सौ नवासी में हुई थी। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने, यक्षगान कहाँ का प्रमुख लोक नृत्य है? जल्दी से आंसर दीजिएगा इस प्रश्न का, क्या आंसर कर रहे हो? अगर आप सभी इस प्रश्न का ऑप्शन सी आंसर दे रहे हो कर्नाटक, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। किसी भी प्रश्न के ऑप्शन नहीं बोले जाएंगे, फटाफट से प्रश्नों को डिस्कस करने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव, वर्तमान में अनुसूचियों की संख्या कितनी है? क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आने लायक क्वेश्चन है। जल्दी से इस प्रश्न का आंसर दीजिएगा, वर्तमान में अनुसूचियों की संख्या कितनी है? तो अगर आप सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है बारह, आपका आंसर करेक्ट होगा। और जब संविधान का निर्माण हुआ था उस समय अनुसूचियों की संख्या कितनी थी? तो आठ थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने है स्क्रीन पर, किस पंचवर्षीय योजना के दौरान गरीबी उन्मूलन का नारा दिया गया था? जल्दी से आंसर दीजिएगा, ऑप्शन आपके सामने सभी स्क्रीन पर गिवन है। तो आंसर मैच करेंगे। अगर आप सभी ने यहाँ पे ऑप्शन डी को दिया है पांचवी पंचवर्षीय योजना, आपका आंसर करेक्ट होगा। पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान गरीबी हटाओ का नारा दिया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने जी, सेवन नंबर स्क्रीन पर है आपके सामने, प्रस्तावना किस देश के संविधान से भारतीय संविधान में जोड़ा गया है? क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आंसर जल्दी से दीजिएगा, क्या आंसर कर रहे हो? तो आंसर मैच करेंगे। अगर आप सभी ने यहाँ पे ऑप्शन डी को दिया है ऑस्ट्रेलिया, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। सामने स्क्रीन पर गूगली व चाइनामैन शब्द किस खेल से संबंधित हैं? जल्दी से आंसर दीजिएगा इस प्रश्न का, very very important and very very easy question. तो देखिए गुगली और चाइनामैन शब्द जो है ये क्रिकेट से संबंधित हैं। अगर आप सभी ने ऑप्शन ए को आंसर किया है तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपके सामने, प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी राफेल नडाल का संबंध किस देश से है? हाँ जी, क्या आंसर कर रहे हो? अगर आप सभी यहाँ पे ऑप्शन बी को आंसर दे रहे हो स्पेन, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर आपके सामने है दस स्क्रीन पर, बंगाल में स्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया?
तो मैच कीजिएगा आंसर, बंगाल में स्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस ने लागू किया था। आपका ऑप्शन सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलते हैं। आपके सामने है स्क्रीन पर, प्रसिद्ध अलाई दरवाजा किसका निर्माण किसने करवाया था? सिंपल सा प्रश्न है, ये प्रश्न कई बार डिस्कस करवा चुके हैं, जल्दी से आंसर दीजिएगा। तो आंसर मैच करेंगे। अगर आप सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है अलाउद्दीन खिलजी, आपका आंसर करेक्ट होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बारह आपके सामने, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? सिंपल सा प्रश्न है। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी, तो 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन आपका यहाँ पर बी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरह आपके सामने है, सुरक्षा परिषद में कुल स्थायी सदस्य देशों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर देखिएगा, सुरक्षा परिषद में टोटल जो है पंद्रह देश हैं, जिसके अंदर दस जो देश हैं ये क्या हैं, अस्थायी हैं, और पांच जो है इसके अंदर स्थायी देश हैं। तो हमसे क्या पूछा है, स्थायी देशों की संख्या, तो ये कितनी है, पाँच है। इसका ऑप्शन ए जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौदह आपके सामने स्क्रीन पर, वेल्थ ऑफ नेशंस नामक पुस्तक किसने लिखी है? जल्दी से आंसर दीजिएगा, क्या आंसर दोगे इस प्रश्न का? तो ध्यान रखिएगा, वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक जो है यह लिखी है एडम स्मिथ ने। ऑप्शन आपका डी यहाँ पे राइट होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है और आपका सामान्य ज्ञान का लास्ट क्वेश्चन है, बगदाद किस देश की राजधानी का नाम है? बताओ जी जल्दी से answer. Baghdad is the name of the capital of which country? और देखिएगा टेस्ट सभी को कंप्लीट लगाना है और लास्ट में सभी को स्कोर कमेंट बॉक्स में बताना है आपका स्कोर कितना है। अगर आपका यहाँ पे इतना स्कोर आ रहा है तो फिर अंदाज़ा लगा लेना कि आपका अगर आज एग्ज़ाम होता तो आपका स्कोर कितना होता, उस हिसाब से आपको इम्प्रूवमेंट करते जाना है, राइट। तो बगदाद जो है यह इराक की राजधानी है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कंप्लीट होते हैं, section A complete, section B है सोलह से तीस क्वेश्चन। और जब लास्ट में स्कोर बताओगे तो आपको सेक्शन वाइज बताना है, सेक्शन ए में इतना करेक्ट हुआ है, सेक्शन बी में इतना करेक्ट हुआ है, सेक्शन सी, सेक्शन डी, और लास्ट में टोटल बताना है। और सभी को अपने फिजिकल के मार्क्स भी शेयर करने हैं, आपके फिजिकल के मार्क्स कितने हैं, और साथ में one by four negative marking भी लगा के आपको रिटर्न का स्कोर बताना है आज का। क्लियर? क्वेश्चन नंबर सोलह का आंसर देंगे, किस रोग में खून का थक्का नहीं जमता है? फटाफट से प्रश्नों को डिस्कस कर रहे हैं, इसमें किसी को कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए, जल्दी से जल्दी डिस्कस किया जाएगा। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन ए रहेगा, हीमोफीलिया रोग में खून का थक्का नहीं जमता है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके सामने स्क्रीन पर, पदार्थ की चतुर्थ अवस्था क्या होती है? हाँ जी, तो मैच कीजिएगा, पदार्थ की चतुर्थ अवस्था प्लाज्मा है, ऑप्शन डी सभी आंसर दे रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह है आपके सामने, मानव गुर्दे में बनी पथरी किसकी बनी होती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी आपके आने वाले एग्जाम के लिए। मानव गुर्दे में बनने वाली पथरी किसकी बनी होती है? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा कैल्शियम ऑक्सलेट, ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने है, निम्नलिखित में से सबसे कठोर धातु कौन सी है? क्या आंसर करोगे इसका? तो सबसे कठोर धातु जो है ये प्लेटिनम है, ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है जी आपके सामने स्क्रीन पर, अक्रिय गैसों की खोज किसने की थी? क्या आंसर करोगे? अक्रिय गैसों की खोज किसने की थी? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ऑप्शन डी रहेगा, रैमजे ने अक्रिय गैसों की खोज की है। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है आपके सामने स्क्रीन पर, जल्दी से आंसर देंगे। और देखिएगा अगर आप एसएससी जीडी की भी तैयारी कर रहे हैं साथ साथ, तो एसएससी जीडी के लिए आपको हमारा चैनल सर्च करना है जॉब फाइंडर। क्या सर्च करना है? जॉब फाइंडर। इस पे डेली एसएससी जीडी के लिए वीडियोस अपलोड हो रही हैं, इसको ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप एसएससी जीडी की तैयारी करते हैं। यूट्यूब पे सर्च करना है जॉब फाइंडर। क्लियर है बात? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू आपके सामने है, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है क्योंकि दाब बढ़ने से जल का क्वथनांक, हाँ जी, तो दाब बढ़ने से जल का क्वथनांक बढ़ जाता है, इसी वजह से प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है आपके सामने स्क्रीन पर, उत्प्लावकता का सिद्धांत किसने दिया था? क्या आंसर करोगे? आंसर आपको ऑप्शन डी करना है, आर्किमिडीज ने उत्प्लावकता का सिद्धांत दिया था, ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री आपके सामने, सोना का लैटिन नाम क्या है? बताओ जी जल्दी से, सोना का लैटिन नाम क्या है? शॉर्ट फॉर्म में हम ए यू लिखते हैं और कंप्लीट नाम है ऑरम, यानी कि ऑप्शन बी। अर्जेंटम किसका है? चांदी का लैटिन नाम है, शॉर्ट फॉर्म में हम इसको एजी लिखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर आपके सामने है, परमाणु नाभिक की खोज किसने की है? जल्दी से आंसर दीजिएगा, परमाणु के नाभिक की खोज किसने की है? सही जवाब ऑप्शन ए रहेगा रदरफोर्ड। क्या सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है? 25 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, मछलियां डैश के द्वारा श्वसन करती हैं। ये तो बिल्कुल आपका आसान प्रश्न है, बहुत बार रिपीट हो चुका है एग्जाम में।
तो मछलियां जो है यह गिल्स के द्वारा श्वसन करती हैं, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर है आपके सामने 26, इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई है? What is the unit of electron volt? तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है ये ऊर्जा की इकाई है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 27 है आपके सामने स्क्रीन पर, ध्रुवों पर नमन कोण का मान कितना होता है? फटाफट से डिस्कस कर रहे हैं और सभी को कॉपी पेन साथ में लेकर बैठना है। ध्रुवों पर नमन कोण का मान होता है 90 डिग्री, ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28, ड्यूटेरियम ऑक्साइड किसका सूत्र है? तो ड्यूटेरियम ऑक्साइड किसको बोलते हैं? डी टू ओ को बोला जाता है। और ये किसका सूत्र है? भारी जल का सूत्र है, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 29 आपके सामने है, किसे आपातकालीन हार्मोन भी कहते हैं? आपातकालीन हार्मोन किसे बोला जाता है? तो ये बोला जाता है आपका एड्रेनलिन को, ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर होगा। और इसी के साथ सामान्य विज्ञान का भी लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 30, जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया था? तो ध्यान रखिएगा, जैव विकास को सर्वप्रथम लैमार्क ने समझाया था, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ पे आपका सेक्शन ए, सेक्शन बी कंप्लीट होता है। सेक्शन सी डिस्कस करेंगे समान, सामान्य गणित। और देखिएगा आपको ये समय मिला है जो भी आपका वीक पॉइंट है उसको स्ट्रॉन्ग करने का, थोड़े से अच्छे लेवल की क्वेश्चन की तरफ जाने का। और अगर आपका अभी शुरू में किताब पढ़ने का मन नहीं कर रहा तो डेली सुबह आपको हमारी क्लास यहाँ पे मिल जाएगी। कम से कम क्लासेस तो आपको डेली लेनी ही पड़ेंगी ताकि आप टच में रहें। और 4 या 5 दिन के बाद दोबारा से आपको अपनी किताबों की तरफ लौटना है, ये आपको ध्यान रखना है। जो भी टॉपिक, जो भी सब्जेक्ट आपका वीक है उसके ऊपर वर्क कीजिएगा। अगर आपका मॉडल पेपर में पचास, पचास में से 35 स्कोर आ रहा है, 40 स्कोर आ रहा है, तो उसको 45-46 तक लेकर जाने का प्रयास करो, राइट। चलिए कॉपी पेन सभी ने लिया है ना, अब प्रश्न को सोल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 31 है, 1 से 10 तक की सभी संख्याओं के वर्गों का योग ज्ञात करें। तो देखिए, जब भी कोई सीरीज लगातार दी है और उनके वर्गों का योग आपको निकालने को बोले तो आपको फॉर्मूला ध्यान रखना है। फॉर्मूला क्या है? एन गुणा एन प्लस वन, नीचे होगा आपका two n minus one, two n plus one, n गुणा n plus one, two n plus one divide by six, ये वाला आपको फॉर्मूला लगाना है।
तो मैं फॉर्मूला लगाता हूं, यहाँ पे n क्या है, जो लास्ट संख्या है 10, तो 10 गुणा ग्यारह इंटू टू एन यानी कि दस दूनी बीस और एक इक्कीस एंड डिवाइड बाई सिक्स। इतना क्लियर है। अब कैंसिल आउट करते हैं, देखिए तीन दूनी छः और तीन सत्ते इक्कीस, दो से कैंसिल करूंगा तो ये पाँच टाइम में जाएगा। तो यहाँ पर देखिएगा ग्यारह पंजे कितना होता है, पचपन होता है, और पचपन को फिर सात से गुणा करना है। ये रहा पचपन और यहाँ पे गुणा करते हैं सात से, तो पंजू सत्ते पैंतीस का पाँच हासिल तीन, पंजू सत्ते पैंतीस और तीन अड़तीस, यहाँ पे तीन सौ पिचासी ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने सही आंसर दिया है? चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की तरफ चलते हैं, फटाफट से डिस्कस करेंगे प्रश्नों को और इस प्रश्न को ध्यान से आंसर दीजिएगा। इस प्रश्न में आपके गलती करने के चांस बहुत होते हैं। तो यहाँ पर देखिए कैसे करोगे, यहाँ पे लिखा है 0.8 गुणा, इस क्वेश्चन मार्क को मैं x मान लेता हूँ, इज इक्वल टू zero point zero zero four, यही लिखा है। तो ये 0.8 जो है ये इधर जाके डिवाइड में चला जाएगा, तो x बराबर, देखो यहाँ पे तीन डिजिट छोड़ के फिर ज़ीरो है, तो यहाँ पे चार बटे में मैं नीचे एक हज़ार लिख सकता हूँ, है ना। अब ये 0.8 भी नीचे डिवाइड में गया है और इसमें एक डिजिट छोड़ के पॉइंट है, तो यहाँ पे नीचे आठ बटे दस लिख सकता हूँ। तो ये दस नीचे ना रहकर ये दस आपका ऊपर चला जाएगा। क्लियर है ना। अब यहाँ पर देखिए ये ऊपर चार गुणा दस कितना हो गया, चालीस हो गया, और अगर आठ को मैं चालीस से भाग करूँगा तो पाँच आएगा, यानी कि पाँच और नीचे कितना है आपका एक हज़ार है। सोल्व करेंगे क्या होगा, यहाँ पे देखिए एक हज़ार है तो तीन डिजिट के बाद पॉइंट आएगा zero point zero zero five. आपका ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है? चलिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस है आपके सामने, दो चार छः आठ का एलसीएम ज्ञात करना है। ये बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको मैं सॉल्व नहीं करूंगा, डायरेक्ट बताऊंगा। इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा, दो चार छः तथा आठ का एलसीएम ट्वेंटी फोर होगा, क्योंकि ट्वेंटी फोर ही ऐसा नंबर जो इन सभी से डिवाइड हो रहा है, इसके अलावा कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जो इन सभी से आपस में डिवाइड हो। आप डिविजिबिलिटी रूल लगा के भी एलसीएम निकाल सकते हैं, ये मैंने तरीका आपको बहुत पहले बताया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है आपके सामने, यहाँ पे बयालीस, तिरसठ और एक सौ चालीस का महत्तम समापवर्तक क्या होगा? जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा, यहाँ पे कौन सा राइट आंसर होगा?
तो देखिएगा बयालीस, तिरसठ और 140 का एचसीएफ की बात करेगा तो आपको ऑप्शन डी आंसर करना है सेवन। अब यहाँ पे आपको डायरेक्ट डिविजिबिलिटी रूल को लगाकर चेक कर लेना है, इतना बड़ा आपको एचसीएफ सॉल्व नहीं करना है, राइट। अगर मैं 14 से ट्राई करूँगा तो जो बयालीस तिरसठ है वो 14 के पहाड़े पे नहीं कटेगा। 9 से अगर मैं ट्राई कर रहा हूँ तो 9 के पहाड़े पे 140 नहीं कट रहा है और 21 के पहाड़े पर क्या है 140 नहीं कट रहा है, है ना। जबकि 7 ऐसा फैक्टर है जिस पे बयालीस, तिरसठ और 140 सारे डिवाइड हो रहे हैं, तो यहाँ पे जो आपका एचसीएफ होगा वो 7 होगा, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 35 की तरफ, आपके सामने है स्क्रीन पर। क्वेश्चन है 35 की एक विद्यालय में लड़कों का 10% लड़कियों के 1/4 के बराबर है, तो उस विद्यालय में लड़कों तथा लड़कियों का अनुपात क्या होगा? तो देखिएगा, माना मैंने लड़कों की संख्या क्या है x है और लड़कियों की y है, राइट। तो x का जो 10% है वो क्या है, y के 1/4 के बराबर है, यही आपको बोला है। अब यहाँ पर जो आपका कैंसिल हो रहा है इसको पहले कैंसिल कर लो, ये जीरो से आपकी यहाँ पे जीरो कैंसिल हो गई। अब क्या करेंगे हम, ये आमने सामने वाला भी डिवाइड हो जाता है तो दो दूनी चार और यहाँ पे आपका दो पंजे दस। अब यहाँ पे आपका बना है x upon five is equal to y upon two, तो यहाँ पे x का रेशियो फाइव है और y का रेशियो कितना है दो है। आपका ऑप्शन बी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगर आप सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 36 की तरफ, आपके सामने है स्क्रीन पर, जल्दी से आंसर दीजिएगा। किसी संख्या के पच्चीस बटे तीन प्रतिशत जो है वो डेढ़ सौ है, तो वो संख्या क्या होगी? तो देखिए, माना मैंने वो संख्या क्या है x है, x के पच्चीस बटे तीन प्रतिशत, अब ये प्रतिशत है तो इसकी दो जीरो भी नीचे आ जाएगी और इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है आपको 150 दे रखी है, सिंपल। तो देखिए 25 एकम 25 और 25 छीके डेढ़ सौ, अब ये 300 इधर जाके जब 6 में मल्टीप्लाई होगा तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी 1800 आ जाएगी। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आपके सामने 37 है स्क्रीन पर, जल्दी से आंसर देंगे। एक वस्तु को साढ़े बारह प्रतिशत के लाभ पर पैंतालीस सौ रुपये में बेचा गया, तो लाभ की राशि कितनी है? आपको लाभ बताना है, लाभ कितना हुआ है।
अब इसके लिए आपको पहले क्रय मूल्य निकालना पड़ेगा, तभी आप क्रय विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य माइनस करोगे तो आपको प्रॉफिट मिलेगा, राइट। अब क्रय मूल्य का फॉर्मूला क्या होता है? उसका फॉर्मूला होता है विक्रय मूल्य इंटू हंड्रेड, और यहाँ पे आपका बारह प्रतिशत का लाभ हुआ है, साढ़े बारह प्रतिशत का, तो यहाँ पे आपको हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट करना है। तो देखिए विक्रय मूल्य कितना है आपका, पैंतालीस सौ रुपये है, गुणा क्या करेंगे, सौ करेंगे, और नीचे साढ़े बारह प्रतिशत का लाभ हुआ है तो एक सौ बारह पॉइंट पाँच यहाँ पे हो जाएगा। तो यहाँ से हम दशमलव हटा देंगे तो इसका जो दस है वो ऊपर चला जाएगा। इतना क्लियर है। अब इसको कैंसल आउट करेंगे और आपका आंसर आएगा क्रय मूल्य। तो देखिएगा कैंसिल करते हैं, पहले पाँच से कैंसिल करता हूँ मैं, पाँच दूनी दस, पहले पच्चीस से कैंसिल करते हैं, है ना। पच्चीस से कैंसिल करेंगे, पच्चीस चौके सौ और पच्चीस पंजे पच्चीस, पच्चीस चौके सौ और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, राइट। और यहाँ पे देखो पैंतालीस आ रहा है और यहाँ पर भी पैंतालीस सौ आ रहा है, यानी कि अगर मैं इसको पैंतालीस के पहाड़े पर काटूंगा तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव आएगा और यहाँ पे फिर आपका सौ बन जाएगा। कटिंग आप अपने हिसाब से कर लेना, मैं अपने हिसाब से कटिंग कर रहा हूँ। फिर पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ। अब यहाँ पे आपका जो क्रय मूल्य है वो कितना आया है, चार हज़ार रुपये आया है, राइट। अब यहाँ पे आपको क्या पूछा है प्रश्न में, लाभ की राशि कितनी है। तो विक्रय मूल्य कितना है भाई, पैंतालीस सौ रुपये है, क्रय मूल्य कितना था, चार हज़ार रुपये। माइनस करेंगे तो आपको दिखाई दे रहा है पाँच सौ रुपये का यहाँ पे लाभ हुआ है। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है सभी का। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पे चलते हैं, आपके सामने स्क्रीन पर है, जल्दी से इस प्रश्न का आंसर देंगे। सिंपल सा प्रश्न कि मोहन एक जीन्स को अंकित मूल्य पर पंद्रह प्रतिशत की छूट देने के बाद बीस प्रतिशत का लाभ कमाता है। जीन्स के क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य का अनुपात ज्ञात करें। अब जब भी कोई आपके सामने ऐसा प्रश्न हो कि अंकित मूल्य की छूट देने के बाद इतने प्रतिशत का लाभ कमाता है, तो मैंने आपको एक सिंपल सा फॉर्मूला बताया है। फॉर्मूला क्या है, सीपी अपॉन एमपी। जो क्रय मूल्य है उसको हम क्या करते हैं, हंड्रेड माइनस लॉस परसेंट के बराबर लेते हैं, और जो मार्क प्राइस है वो हम हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट के बराबर लेते हैं। बस आपको ये छोटा सा फॉर्मूला ध्यान रखना है ऐसे पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन आपका दो सेकंड का है। फिर देखिए यहाँ पे क्या है, सीपी अपॉन एमपी है, है ना, बराबर हंड्रेड माइनस लॉस परसेंट लेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, क्रय मूल्य आपका एटी फाइव परसेंट। नीचे जो आपका यहाँ पे एमपी है वो हम एक सौ बीस कर लेंगे, हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट। अब इसको कैंसिल आउट करेंगे और यहाँ से आपका रेशो निकल के आ जाएगा तो पाँच से करूंगा, पाँच एकम पाँच, पंजू सत्ते पैंतीस, नीचे पाँच दूनी दस, पाँच चौके बीस, तो सत्रह रेशो यहाँ पे आपका चौबीस होगा। ऑप्शन आपका ए जो है ये करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है? क्रय मूल्य आपका रेशो में सत्रह है और मार्क प्राइस जो है आपका रेशो में चौबीस है। क्लियर है सभी को? ओके, ये क्रय मूल्य और अंकित मूल्य के बीच का अनुपात आपको बताना था, विक्रय मूल्य नहीं है। क्रय मूल्य और अंकित मूल्य के बीच का अनुपात। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर है आपके सामने थर्टी नाइन स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, नौ के प्रथम तीस गुणकों का औसत ज्ञात करें। बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न है, इसको कैसे करेंगे? तो देखिए नौ है, फिर अठारह है, फिर नौ तीन सत्ताईस है, ऐसे करते करते यहाँ पे तीस तीसवा गुणक होगा वो दो दो सौ सत्तर होगा। क्लियर? अब जब भी आपको मैंने बताया है, जब भी कोई सीरीज है उसके बीच में अंतर सेम है तो कैसे करते हैं, फिर पहली संख्या प्लस लास्ट संख्या को दो से भाग कर देंगे तो ये आपका एवरेज आ जाएगा। पहली संख्या नाइन है, लास्ट की संख्या दो सौ सत्तर है, तो जोड़ेंगे तो कितना बनेगा, टू सेवन नाइन बनेगा और डिवाइड बाई आपको टू कर देना है। तो करेंगे दो एकम दो, दो तिया छः, दो निमे अठारह और दो पंजे दस, एक सौ उनतालीस पॉइंट पाँच आपका यहाँ पे औसत होगा, ऑप्शन सी। फटाफट से डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी आपके सामने है स्क्रीन पर कि यदि एक्स रेशो वाई की वर्तमान आयु का अनुपात तीन अनुपात चार है तथा पाँच वर्ष पहले उनका अनुपात फाइव रेशो सेवन था, तो वाई की वर्तमान आयु क्या होगी? बताइएगा यहाँ पे आपका क्या आंसर आएगा। तो देखिए वर्तमान में उनका रेशो क्या है, एक्स रेशो वाई है, तथा पाँच वर्ष पहले जो इनका रेशो था वो था फाइव रेशो सेवन, ठीक है, वर्तमान में था थ्री रेशो फोर और पाँच वर्ष पहले था फाइव रेशो सेवन। सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि इनके बीच का जो रेशो का डिफरेंस है वो सेम है या फिर नहीं है। तो यहाँ पर देखिए तीन का डिफरेंस है, यहाँ पे दो का डिफरेंस है, तो डिफरेंस सेम नहीं है। सबसे पहले आपको रेशो का डिफरेंस सेम करना है। उसके लिए क्या करो, इनके बीच का डिफरेंस एक, ऊपर वालों के बीच का डिफरेंस दो। सबसे पहले इनके डिफरेंस को आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई करना है आपको, और जैसे ही आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे नीचे आपका छः रेशो आठ बनेगा, ऊपर आपका फाइव रेशो सेवन बनेगा। अब इसको भूल जाना है आपको, आपका जो नया रेशो है वो आपका ये बनेगा। अब रेशो में डिफरेंस हमको पता है एक का है, और वर्षों में डिफरेंस कितने का है, पाँच वर्ष का है। दोनों डिफरेंस एक दूसरे के बराबर हैं।
वाई की वर्तमान आयु बतानी है। वाई की वर्तमान आयु का रेशो कितना है? आठ है। तो यहाँ पे पाँच को आपको आठ से मल्टीप्लाई कर देना है, चालीस आपका ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। मैं उम्मीद करूंगा सभी को समझ में आया होगा और ये वाला क्वेश्चन हम पहले कई बार डिस्कस कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है आपके सामने स्क्रीन पर। अठारह आदमी किसी काम को सात दिन में करते हैं तो पंद्रह आदमी उसे कितने दिन में करेंगे? सिंपल है, अठारह आदमी किसी काम को सात दिन में करते हैं, डिवाइड बाई पंद्रह आदमी उस काम को कितने दिन में करेंगे। डायरेक्ट करना है आपको इस टाइप का क्वेश्चन इस तरह से, कोई फॉर्मूला नहीं बताऊंगा, ऐसे क्वेश्चन को डायरेक्ट किया करो। देखो तीन से कैंसिल करेंगे, तीन पंजे पंद्रह और तीन छिके अठारह, छः सत्ते कितना होता है बयालीस, और बयालीस को आपको पाँच से भाग करना है तो पंजू अट्ठे चालीस और पाँच चौके बीस, एट पॉइंट फोर डे आपका राइट आंसर होगा option A. Question number forty two है आपके सामने। एक उधार दी गई राशि एक्स वर्षों में छः प्रतिशत वार्षिक दर से बनने वाला ब्याज, इसके मूलधन का वन बाई थ्री है, एक्स ज्ञात करें। एक्स क्या है आपके सामने टाइम दे रखा है और टाइम का फॉर्मूला होता है सिंपल इंटरेस्ट इंटू हंड्रेड, नीचे आपका क्या होगा principal into rate of interest. तो देखिए सिंपल इंटरेस्ट कितना है आपका, एक दे रखा है, एक गुणा सौ, नीचे आपका मूलधन तीन है और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो छः प्रतिशत है। इसको सोल्व करेंगे यहाँ पे छः बटे अठारह बनेगा और इसको हम आगे सोल्व करेंगे तो ये पचास बटे नौ बनेगा। अब इसको आप सोल्व करेंगे तो नौ पाँच पैंतालीस, फाइव सही फाइव बाई नाइन आपका ऑप्शन ए जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री आपके सामने स्क्रीन पर है, आंसर देंगे। किसी वर्ग की भुजा को दो गुणा किया जाए तो उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी, ये वाला आपको आंसर बताना है। तो देखिएगा, माना मैंने वर्ग की भुजा कितनी है, दस है, तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, ए स्क्वायर होता है। तो दस का अगर हम स्क्वायर करेंगे तो वर्ग का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। नेक्स्ट बोला है वर्ग की भुजा को दो गुणा किया जाए, तो वर्ग की भुजा दस थी तो अब कितनी हो जाएगी, बीस हो जाएगी दो गुणा करने पर। तो अगर हम अब इसका क्षेत्रफल निकालेंगे तो क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा। तो कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, तो देखिए पहले क्षेत्रफल सौ था, अब कितना हो गया, चार सौ हो गया, तीन सौ की वृद्धि हुई है। कितने से, सौ से, प्रतिशत के लिए गुणा सौ कर देंगे। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है टोटल तीन सौ परसेंट की वृद्धि हुई है। आपका ऑप्शन सी जो है ये करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर आपके सामने स्क्रीन पर है। दी गई श्रृंखला का बहुलक ज्ञात करें।
तो यहाँ पर देखिएगा बहुलक क्या होता है, जो भी संख्या श्रृंखला में सबसे ज़्यादा बार रिपीट होती है उसको हम बहुलक बोलते हैं। तो यहाँ पे दो आपको दिखाई दे रहा है, दो जो है ये चार बार रिपीट हो रहा है, तो यहाँ पे बहुलक जो होगा वो ऑप्शन डी होगा दो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 45 आपका मैथ का लास्ट क्वेश्चन। दो सिक्के एक साथ उछाले जाते हैं, कम से कम एक टेल आने की प्रायिकता क्या होगी? तो सबसे पहले आपको दो सिक्कों के पहलू पता होने चाहिए, क्या क्या सैंपल स्पेस बनेंगे। तो दो सिक्के अगर हम एक साथ उछालेंगे तो हो सकता है दोनों पर हेड हेड आ जाए, या फिर दोनों पर टेल और टेल आ जाए, या फिर एक पर हेड एक पर टेल, या फिर एक पर टेल और एक पर हेड आए। ये चार ही यहाँ पर टोटल सैंपल स्पेस बनेंगे अगर हम दो सिक्के एक साथ उछालते हैं। कम से कम एक टेल आने की प्रोबेबिलिटी बतानी है। एक टेल आपका इसमें भी है, एक टेल आपका इसमें भी है, एक टेल आपका इसमें भी है। तो कम से कम एक टेल आने की प्रायिकता कितनी होगी? थ्री अपॉन फोर होगी। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ पे आपका मैथ का सेक्शन कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं सेक्शन डी की तरफ। लास्ट के पांच प्रश्न आपके रीजनिंग के होंगे, फटाफट से सभी को टेस्ट लगाना है। देखिए ए के बाद क्या है, बी और सी को छोड़कर आपका डी पुट किया है, ई के बाद एफ और जी को छोड़कर एच पुट किया है, आई के बाद जे और के को छोड़कर एल पुट किया है। दो अल्फ़ाबेट छोड़ के तीसरा अल्फ़ाबेट ऐड किया है। तो देखिए ओ के बाद पी और क्यू को छोड़ेंगे, आर पुट करेंगे, एस के बाद टी और यू को छोड़ेंगे, वी पुट करेंगे, राइट। डब्ल्यू के बाद एक्स और वाई को छोड़ेंगे, यहाँ पे जेड पुट करेंगे। ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, जिन्होंने ऑप्शन डी को आंसर दिया है। क्वेश्चन नंबर 47 है आपके सामने स्क्रीन पर, श्रृंखला को पूरा करें। तो देखिए यहाँ पे क्या है, सभी में प्लस तीन तीन हो रहा है ना, दस तीन तेरह, तेरह और तीन सोलह, सोलह और तीन उन्नीस। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 48 आपके सामने स्क्रीन पर है, जल्दी से आंसर देंगे। और देखिएगा इसका मैं आपको बेसिक एक बार कंप्लीट करवा चुका हूं। अगर आपने ये ब्लड रिलेशन वाला टॉपिक नहीं देखा है तो यूट्यूब पर सर्च करेंगे blood relation Shubham E classes, आपके सामने पूरा टॉपिक आ जाएगा। एक बार मैं फटाफट से आपको बेसिक बता देता हूं कि जब भी कोई फीमेल होगा उसके ऊपर हम माइनस का साइन लगाएंगे और मेल के ऊपर हम प्लस का साइन लगाएंगे। भाई और भाई या फिर भाई और बहन को हम सीधी लाइन में व्यक्त करेंगे, मेल के ऊपर प्लस, फीमेल के ऊपर माइनस। हस्बैंड और वाइफ को हम एक दूसरे के बराबर दर्शाएंगे, मेल के ऊपर प्लस, फीमेल के ऊपर माइनस। और पिता पुत्र के ऊपर या फिर माता और पुत्री के उसको हम ऊपर और नीचे दर्शाएंगे। ऊपर जो है फादर और मदर होंगे प्लस और माइनस, नीचे जो है सन एंड डॉटर होंगे प्लस और माइनस। अब मैं आपको करके दिखाता हूं, आपको ज़्यादा समझ में आएगा। देखिए ए बी का पति है, हस्बैंड और वाइफ को एक दूसरे के बराबर दर्शाएंगे। ए बी का पति है तो ए के ऊपर प्लस का साइन, बी के ऊपर माइनस का साइन। सी ए की पुत्री है तो ए की पुत्री कौन है भाई? सी है। क्लियर। बी के भाई डी का, बी का कोई भाई है जो कि डी है, उसका सी के साथ क्या संबंध है? अब देखो बी का भाई जो है वो सी का क्या लगेगा? मामा लगेगा। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। इसकी मदर का ब्रदर सी का मामा ही लगेगा। क्वेश्चन नंबर 49 पे चलते हैं, आपके सामने स्क्रीन पर है। ये आपका डायरेक्शन से क्वेश्चन है, डायरेक्शन नहीं बनाने वाला, डायरेक्ट क्वेश्चन को करेंगे। अमन पाँच किलोमीटर पूर्व दिशा की ओर जाने के बाद, ये अमन है, ये पाँच किलोमीटर पूर्व दिशा की ओर जाने के बाद बारह किलोमीटर नीचे दक्षिण की ओर जाता है। वह अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है, आपको ये वाली लेंथ बतानी है। तो जब भी आपके सामने ऐसा डायग्राम बने तो ये आपका एक तरह से समकोण त्रिभुज बन जाता है। तो ये आपका क्या हो गया, ये आपका विकर्ण हो गया। और विकर्ण निकालने का फॉर्मूला क्या होता है? डायगोनल निकालने का फॉर्मूला होता है D square is equal to L square plus B square, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, राइट। तो डायरेक्ट कर लीजिएगा, ये ट्रिपलेट है, यहाँ पे आपका तेरह आंसर होगा। जब आप इसको सोल्व करेंगे, एल आपका कितना है, बारह है, बारह का स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर, इसको आप सोल्व करेंगे तो आपका यहाँ पे तेरह आंसर आएगा। सोल्व अपने आप कर लीजिएगा, क्लियर है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी की तरफ चलते हैं, आपके सामने फिफ्टी स्क्रीन पर है आज का लास्ट क्वेश्चन। बताइएगा यहाँ पे कौन सा विषम है। तो देखिए कमल क्या है, फूल है, बैंगन क्या है, सब्जी है, आम क्या है, फल है। यहाँ पे रंग आपको नीला दिया है, जबकि क्या होना चाहिए था, नीला रंग होना चाहिए था। ऑप्शन डी आपका थोड़ा सा शफल किया हुआ है, ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। तो दोस्तों ये थे आपके पूरे 50 प्रश्नों का मॉडल पेपर। बताइएगा आज का सेशन कैसा लगा, आज के इन 50 प्रश्नों में आपका स्कोर कितना है। जल्दी से सभी विद्यार्थी स्कोर कमेंट करेंगे, आपका स्कोर कितना है। स्कोर आपको सेक्शन वाइज कमेंट करना है। चलिए मिलते हैं कल, और देखिएगा डेली हमारी क्लासेस होती रहेंगी, आपको डेली क्लासेस अटेंड करनी है आपकी प्रैक्टिस के लिए, आपकी रिवीजन के लिए और कुछ नया सीखते रहने के लिए। चलिए मिलते हैं कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।